दोस्तों, आज के इस video में हम जानेंगे कि हम अपने सब्जेक्ट के Background को रिमूव कैसे करते हैं। तो इसके लिए मैंने पहले भी कई वीडियो बनाए हैं, लेकिन यह वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इसमें मैं आपको दो मिनट के भीतर बताने वाला हूँ कैसे कर सकते हैं। और तब आप कैसे करेंगे जब आपके सब्जेक्ट के हेयर चारों तरफ बिखरे हों और आपको बहुत ही अच्छे तरीके से करना है ताकि जब आप इसको किसी दूसरे Background पर ले जाएँ इमेज को तो पता भी ना चलेगा। तो सिंपली एक एक फ़ोटो को मैंने इसमें इंसर्ट करा लिया है और यहाँ से आपको सिलेक्शन टूल में जाना है और लेसो टूल से इसको चारों तरफ से एक बार सिंपल इसको इस तरह से रफ आपको कर लेना है, इसको ऐसे, ठीक है। इसके बाद ऊपर पे एक ऑप्शन आता है select and mask का, इस पर क्लिक करना है। इसको क्लिक करते ही आपको यहाँ पर बहुत सारे नए ऑप्शंस दिख जाएंगे और यहाँ पर चार पांच आइकन हो जाएंगे और यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज ओपन होंगी। यहाँ से आप इसको बदल भी सकते हैं, लेकिन आप इसको सबसे पहले नंबर पर ही रखें, अनियन स्किन जो लिखा है। इसके बाद आपको यहाँ पर रिफाइन मोड में आना है और ऑब्जेक्ट अवेयर पर क्लिक करके सेलेक्ट सब्जेक्ट पर क्लिक करना है। इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके Background को यह रिमूव कर देगा। यहीं पर आपको एक और ऑप्शन ऊपर पर आएगा, जैसे ही आप इसको वापस यहाँ सेलेक्ट करेंगे, अगर आप जूम पर आ जाएँ तो ऊपर इसको सेलेक्ट कर लीजिए रिफाइन हेयर का, और जैसे इस रिफाइन हेयर पर क्लिक करेंगे तो आपके हेयर के आसपास जो भी दूसरे कोई कलर होंगे उसको भी ये हटा देगा और नीचे से इस कलर को भी, मतलब ये कलर जो है हेयर के आसपास में जो कलर हो उसको भी ये हटाता है। इसको टिक कर दीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। तो आप देखेंगे कि Background पूरी तरह से रिमूव हो गया है। इसको चेक करने के लिए सिंपली आपको यहाँ से एक पीछे एक सॉलिड कलर डाल कर देखते हैं, कुछ भी आप यहाँ पर कलर में डाल सकते हैं और अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये Background को रिमूव कर दिया है। इसी में अगर आपको लगता है कि नहीं हमारे यहाँ पर कहीं पर, जैसे कि आप दिखेगा कि सब्जेक्ट को भी इसने इरेज कर दिया है क्योंकि ये ऑटोमेटिक करता है, तो इसके लिए सिंपली आपको अपने Background लेयर के कॉपी पे जाना है। इसमें दो चीज़ आपको दिख रहा होगा, एक तो इमेज और एक ब्लैक एंड वाइट सा लेयर मास्क है। इस पर क्लिक करना है और आपको जिस चीज़ को वापस लाना है, जैसे कि यहाँ पर थोड़ा मुझे लग रहा है कि ये सब्जेक्ट को इरेज किया है, इस पर सिंपल आपको ब्रश करना है। ब्रश बी से यहाँ ब्रश शॉर्टकट है और यहाँ से ब्रश की ओपेसिटी और साइज को आप हार्डनेस थोड़ा कम करके कर सकते हैं। तो ब्रश जो करना है वो ब्लैक कलर से करेंगे तो इरेज हो जाएगा और वाइट कलर से करेंगे तो ये विजिबल होगा, तो वाइट से यहाँ पे कर देते हैं। इसी तरह से अगर आपको लग रहा है कहीं और भी आपके सब्जेक्ट को इसने इरेज किया है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस video को हम यहीं पर रोक रहे हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को Subscribe कर लीजिए।